नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करूंगी कामदेव की एक साधना के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये साधना सिर्फ एक बार करने मात्र से आपके जीवन में आपका प्यार लौट आएगा, आपके जीवन में प्यार, जो भी रिलेशनशिप संबंधी कोई भी समस्या है तो खत्म हो जाएगी। क्योंकि आप भी जानते हैं कि कामदेव आकर्षण के देवता हैं, प्रेम के देवता हैं और इच्छाओं की पूर्ति करने के देवता हैं। जी हाँ दोस्तों, इनकी साधना करने से आपके जीवन में प्यार बढ़ेगा और आपके जीवन में आकर्षण बढ़ेगा। आज के समय में कौन अपने आप को आकर्षित नहीं दिखाना चाहता, कौन नहीं चाहता कि उसे देखकर लोगों को उससे आकर्षण पैदा हो। हर कोई चाहते हैं, हर फील्ड में इसकी ज़रूरत भी है, हर जगह वैसे ही लोगों को रखा जाता है जो लोग स्मार्ट दिखते हैं, जो लोग ऐसे दिखते हैं जिसकी तरफ कोई आकर्षित हो। तो ये साधना उन सारे लोगों के लिए है जो लोग या तो अपने प्यार को पाना चाहते हैं, या तो अपने पति पत्नी के जीवन में कोई समस्या है जो अभी बहुत हद तक बिगड़ चुका है उसे सुधारना चाहते हैं, या फिर कैसी भी किसी भी तरह की रिलेशनशिप में समस्या है, कोई भी रिलेशनशिप हो समस्या है उसे सुधारना चाहते हैं, अपने जीवन में अपने काम किसी भी फील्ड में बहुत आगे जाना चाहते हैं लेकिन उनके आकर्षण शक्ति की वजह से वो पीछे रह गए हैं, तो उनके लिए ये साधना बहुत ज़रूरी है। एक दिन की ये साधना आपके जीवन में खुशियां भर सकती है। क्या करना है, ये साधना आपको शुक्रवार के दिन करना है, लेकिन तैयारी आपको एक दिन पहले से शुरू करना है। बृहस्पतिवार के दिन आपको ये तैयारी शुरू कर देनी है। आपको करना क्या है, शुक्रवार को ये क्रिया करनी है। शुक्रवार के एक दिन पहले यानी बृहस्पतिवार के दिन एक पीले रंग के धागा को अपने साथ ले लें और गुलमोहर के पेड़ के नीचे जाकर आप उनसे निवेदन करें कि कल के दिन, हाथ जोड़कर निवेदन करें कि कल के दिन मैं आऊँगा या आऊँगी, आप मेरे अपने सोलह फूल मुझे दे और उस क्रिया से मेरी आकर्षण शक्ति बढ़े। आपकी जो भी मनोकामना है आप उस समय उनसे निवेदन करेंगे अपनी मनोकामना के लिए, और हाथ जोड़कर उनसे निवेदन करने के बाद और जो पीला धागा आप अपने साथ लेके गए हैं उसे किसी भी टहनी पे आप उन्हें बांध देंगे और वापस चले आएंगे। अगले दिन शुक्रवार के दिन आप प्रातःकाल ही उठकर नहा धोकर तैयार होकर तैयार होकर आप चले जाएं गुलमोहर के पेड़ के पास। लेकिन याद रखें दोस्तों, आप पीले रंग का कपड़ा अपने सर पे रखें। जो अगर औरतें हैं तो आप दुपट्टा रख सकती हैं, जेंट्स हैं तो आप पीला रुमाल भी रख सकते हैं, पीले कपड़े भी पहन सकते हैं, लेकिन सर पे ज़रूर रखें। और उसके बाद जाकर आप सोलह फूल तोड़कर घर ले आए, स्वच्छ जल से उसे साफ करके एक लकड़ी की चौकी बिछा लें और उस लकड़ी के चौकी पर आसमानी कलर का कपड़ा बिछा दें। आसमानी कलर, ब्लू कलर आकर्षण के लिए बहुत ही मायने रखता है। कपड़े के ऊपर अपने सारे फूल रख दें। फूल रखने के बाद उसे धूप दीप से पूजा करें और गुलाब जल उस पर छिड़के और एक छोटी सी कटोरी में आप गुलाब जल भर के रख लें और कामदेव का ध्यान करें। कामदेव जो आकर्षण के देवता हैं, जो प्यार के देवता हैं, उनका ध्यान करें और ध्यान करते हुए बोले कि हे प्रभु, मेरे अंदर इतनी आकर्षण शक्ति पैदा हो जाए, मेरा उसकी वजह से कीर्ति सम्मान प्राप्त हो। रूठे हुए प्यार के लिए करना है तो मेरा प्यार मुझे मिल जाए, या फिर अगर पति पत्नी की समस्या है तो उसके लिए करना है आपको, तो आप वो बोल सकते हैं। जो भी आपकी समस्या है, आप उस समय अपनी जो भी मनोवांछित समस्या है आप उस समय वो बोले और उनसे प्रार्थना करें कि मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए, हे कामदेव मेरी इच्छा पूरी कीजिए। मक्खन का प्रसाद चढ़ाएं, वहीं पे फूल के पास आप मक्खन का प्रसाद चढ़ाएं और जो कटोरे में आपने गुलाब जल रखा है उससे आप 15 से 20 मिनट तक आप उसका छींटा हाथ से, से डालते रहें फूल पे और मन में जो आपकी कामना है उसे बार-बार दोहराते रहें, इस विश्वास के साथ कि आप ही की वो कामना जल्द से जल्द पूरी हो रही है। उसे विजुअलाइज करते रहें और बार-बार उसे दोहराते रहें। विजुअलाइज कीजिए कि आपकी वो इच्छा पूरी हो चुकी है, उस समय आप कैसा फील करते हैं। 15 से 20 मिनट तक ये क्रिया आपको करनी है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये क्रिया जब पूरी हो जाएगी तो जो मक्खन का प्रसाद है उसे अपने ही परिवार में बांटकर खाना है, किसी भी बाहर वाले व्यक्ति को नहीं देना है, यह हमेशा ध्यान रखिएगा आप। और उसके बाद जो पुष्प आपने चढ़ाए हैं, चढ़ाया हुआ ही छोड़ दीजिए। 16 घंटे के बाद यानी अगले दिन, अगले दिन आपको वो पुष्प किसी भी, भी विष्णु मंदिर में जाके उनके चरणों में ये फूल जाकर आपको चढ़ाने हैं और अपनी मनोकामना फिर से बोलनी है कि हे प्रभु मेरी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी हो जाए। पूरी आस्था और विश्वास के साथ ये क्रिया आपको करना है। करने के बाद धीरे धीरे आप में आकर्षण शक्ति पैदा होने लगेगी और आपको धन लाभ दिखने लगेगा, मिलने लगेगा। ये क्रिया आप चाहे तो महीने में एक बार कर सकते हैं, आपको बहुत फायदा होगा। तो दोस्तों इस क्रिया को प्रोसेस वाइज पूरी उसी तरह से जैसे मैंने बताया है वैसे ही कीजिएगा। कोई भी चीज़ इधर से उधर करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो वो फलदायी नहीं होगा। करके देखिए दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you so much for watching.